हेलो फ्रेंड्स स्वागत आपका मेरे इस वीडियो में तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि कैसे हम JK Domicile Certificate को डाउनलोड कर सकते हैं इसके लगा को इस वीडियो में कुछ क्वाइरिस डिसकस करेंगे इस वीडियो में इससे पहले मैं काफी सारी वीडियो JK Domicile Certificate को अपलोड कर चुका हूँ तो आज हम बात करेंगे JK Domicile Certificate को डाउनलोड करने की तो आपको simply करना क्या होगा JK.gov.in की जो e-services site वो उपन करना होगा इसका लिंक में आपको citizen enter करना होगा यह capture code fill करने के बाद सब्मिट पे क्लिक कर देना होगा मैं आपको बता दू कुछ लोगों की query है कि अगर उनके पास login ID, password नहीं है क्या वो Domicile Certificate को download कर सकते हैं ऐसे बहुत सारी लोगों की query है मैं आपको बता दू, online ऐसा कोई procedure अगर आपके पास login ID, password नहीं है तो आप download नहीं कर सकते हैं ठीक है तो इसके लिए आपको तहसेल में विजट करना होगा अगर आपके पास application ID है तो वहां से वह भी आपको प्रिंटो निकाल के दे दे confirm नहीं है तो लेकिन online आप print नहीं कर सकते आपके पास login ID, password नहीं आप बोल चुके हैं यह एक query थी तो next query यह थी कि application ID अगर है आपके पास है तो online download कर सकते हैं आप नहीं कर सकते हैं अपके पास login ID, password होना चाहिए जैसे कि बहुत सारे लोग कहते हैं कि application ID है आपके और की ID में login करके download करेंगे है आप सिर्फ अपनी ID login करके ही अपने domicile certificate को download कर सकते हैं तो मैं आपको बताऊंगा कैसे आप download कर सकते हैं आपको simply करना क्या होगा यहाँ पर अपनी login ID enter करनी होगी और password enter करना होगा तो बहुत सारे लोगों को problem आती है यहाँ पर login करने में ठीक है तो यहाँ पर मैं अपनी login ID password enter कर दूँगा तो जैसे कि मेरी ID successfully login हो चुकी है तो आपको simply करना क्या होगा इस services आपको दिख रहा होगा यहाँ पर भी दिख रहा है नीचे भी दिख रहा है आप क्लिक करना होगा ठीक है अगर आपके पास application ID है तो आपको simply download पर क्लिक कर देना होगा अगर आपके पास application ID आप बोल चुके है तो आपको simply यहाँ से यह copy करनी होगी तो यहाँ से मैं यह application ID को copy कर दूँगा यहां पर copy करने के बाद आपको simply करना क्या होगा यहां पर download का option दिख रहा होगा आपको simply इस पर click कर देना होगा इस पर click करने के बाद यहां पर आपको simply सबसे पहले capture code यहां पर enter कर देना है क्योंकि सबसे पहले capture code बोला गया है तो यहां पर मैं capture code enter कर दूँगा इसके बाद मैं simply यहाँ पे अपनी जो application ID है वो यहाँ पे enter कर दूँगा फिल कर दूँगा इसके लाबा यहाँ पे बहुत सरी instruction दी गई है नीचे तो इसकी related कोई भी मैंने video upload कर चुका हूँ कैसे आपको verify करना है तो यह आपको उपर दिखरी होगी video आई बटन में तो आप simply वहाँ से वीडियो को देखके अपने जो भी certificate उसको आप verify कर सकते है तो आपको simply submit पे click कर देना होगा submit पे click करने के बाद जो आपका domicile certificate होगा वो download हो जाएगा यह procedure mobile phone में भी कर सकते है PC में भी कर सकते है तो मैंने यह domicile certificate सेव कर दिया है तो यहाँ पर मैं आपको एक वार open करके भी दिखा दूँगा तो यह मेरा domicile है आपको screen के उपर show हो रहा होगा तो इस तरह से आप अपने domicile certificate को download कर सकते है वीडियो अच्छी लगे है तो वीडियो को लाइक करना दोस्तों के साथ शेयर करना चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत बूलना